Hello friends, welcome back to my YouTube channel the Vani classes. So guys, आज की हमारी वीडियो रहने वाली है hp TET medical का जो हमारा biology section होता है उसका पार्ट फाइव। ऑलरेडी हम biology section के फोर पार्ट्स आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आपका आ रहा है उन सभी videos पर और आप कह रहे हो कि मैम और भी videos लाइए, इसलिए मैं आपके लिए और भी videos आगे भी लाऊंगी। तो आपको बस क्या करना है, videos को लाइक करते जाना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना है और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना है ताकि आगे जितनी भी videos आएँ उन सभी की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके, और गाइस हम इस सीरीज़ में उस तरह के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं जो हर बार आपसे पूछे जाते हैं, यानी कि वो रिपीटेड क्वेश्चन है या फिर इस तरह के क्वेश्चंस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए कि किस तरह से क्वेश्चन आने हैं। यही हमारा मोटिव है। और जितनी भी videos हमने बनाई हैं या फिर वो चाइल्ड साइकोलॉजी की हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स की हो या फिर biology section की हो, उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा पूरी प्लेलिस्ट का, वहाँ से आप सभी उन videos को देख सकते हो। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो के क्वेश्चन नंबर वन के साथ। So question number one is coconut milk contain. जो कोकोनट मिल्क होता है उसमें कौन सा हार्मोन पाया जाता है, ठीक है। फर्स्ट है हमारा A B A, A B A है हमारा abscisic acid. Okay, A B A की फुल फॉर्म है एब्सिसिक एसिड, कई बार फुल फॉर्म भी आती है। दूसरा है हमारा ऑक्सिन, सी है हमारा जिब्रेलिन या फिर डी इज साइटोकाइनिन। सो जो ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन्स हैं ये तीनों क्या हैं, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, यानी कि ये प्लांट की ग्रोथ को रेगुलेट करते हैं। और जो एब्सिसिक एसिड है ये है प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर, ये ग्रोथ को इनहिबिट करता है, ठीक है। कई बार आपसे ऐसे भी क्वेश्चन आता है कि प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर कौन सा है। सो जो एब्सिसिक एसिड है ये प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर है और ये जो तीनों हैं ये रेगुलेटर्स हैं, यानी कि ग्रोथ को बढ़ाते हैं ये। ओके, सो जो हमारा हार्मोन होता है कोकोनट मिल्क में वो होता है हमारा साइटोकाइनिन। ओके, सो जो साइटोकाइनिन है वो किस में हेल्प करता है, ये हेल्प करता है सेल डिवीजन में। ओके, सो राइट आंसर हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का option D, that is cytokinin. Question number two, hepatic portal vein extends between. जो हेपेटिक पोर्टल वेन्स होती हैं वो किन किन ऑर्गन्स के बीच होती है। ओके, ऑप्शंस है हमारे A liver and kidney, B alimentary canal and liver, C heart and kidney या फिर D none of the above. So hepatic portal vein extends between alimentary canal and liver. Option B is the right answer. Now question number three, name the book written by Robert Hooke किसने बुक लिखी? रॉबर्ट हुक ने। In which he explains the discovery of cell. Robert Hooke ने जो बुक लिखी है उसका आपको नाम बताना है जिन्होंने उसमें कोशिका की खोज के बारे में बात की है। ओके, ऑप्शन है हमारे A Robertus Cellula e Cellula, B origin of cytogenesis, C Micrographia या फिर D dicellular pathology. Okay, so इसका राइट आंसर है हमारा option C, that is Micrographia. Now question number 4, a bisexual flower which never opens in its lifespan is known as, यानी कि ऐसा बाइसेक्सुअल फ्लावर जो अपनी लाइफ में कभी भी ओपन नहीं होते हैं, वो फ्लावर्स बिल्कुल बंद ही रहते हैं। ओके, तो उस तरह के फ्लावर्स को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है हमारे A cleistogamous, B homogamous, C geitonogamous या फिर D none of the above. Okay, तो एक एक करके हम इन तीनों फ्लावर्स के बारे में जान लेते हैं कि ये कौन से फ्लावर है, क्योंकि कई बार आपको इन ऑप्शंस में से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सो, पहले हमारे cleistogamous flower. So cleistogamous flower उस तरह के फ्लावर्स होते हैं जो अपनी लाइफ में कभी भी ओपन नहीं होते हैं। ठीक है, यानी कि ये सेल्फ पॉलिनेटिंग फ्लावर्स होते हैं, इनकी जो पॉलिनेशन होती है वो उस ही फ्लावर के एंथर से स्टिग्मा में होती है। So option A is the right answer. अब दूसरे ऑप्शन भी देख लेते हैं। ऑप्शन बी है हमारा होमोगैमस फ्लावर। सो होमोगैमस उस तरह के फ्लावर्स होते हैं जब एंथर एंड स्टिग्मा दोनों ही सेम टाइम पर मैच्योर होते हैं एक ही फ्लावर के। ठीक है, तो उसको क्या कहा जाता है? होमोगैमस, और वो भी सेल्फ पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं। ठीक है, सी टाइप है हमारा गिटोनोगेमस फ्लावर। सो गिटोनोगैमस उस तरह के फ्लावर्स होते हैं जब पॉलिनेशन होती है एक ही प्लांट के डिफरेंट फ्लावर्स से। जैसे कि ये हमारा एक प्लांट है, इसमें एक फ्लावर ये है और एक फ्लावर ये है। ठीक है, इस फ्लावर का जो एंथर है और इस फ्लावर का जो स्टिग्मा है, सो एंथर से इस फ्लावर के स्टिग्मा में पॉलिनेशन होगी, ये होगी हमारी गिटोनोगैमस टाइप ऑफ पॉलिनेशन। और होमोगैमस वैसी हुई जब ये हमारा एक फ्लावर है, इसी फ्लावर का जो एंथर है और जो स्टिग्मा है उसमें पॉलिनेशन हो रही है। So this is homogamous type of pollination. और एक होती है क्लिस्टोगैमस टाइप ऑफ फ्लावर, यानी कि ऐसा फ्लावर है जो कभी भी ओपन नहीं होता है, उसमें सेल्फ पॉलिनेशन होता है, that is cleistogamous flower. Now question number 5, the most abundant protein in animals in animals में सबसे अबंडेंट प्रोटीन कौन सी होती है? ऑप्शन है हमारे insulin, haemoglobin, collagen and keratin. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी, that is जो कोलेजन प्रोटीन है वो मोस्ट अबंडेंट है in animals. Okay, question number 6, poikilotherms are. जो पोइकिलोथर्म्स होते हैं वो क्या होते हैं? बहुत बार इसमें से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, पोइकिलोथर्म्स क्या होते हैं? ऑप्शंस देख लेते हैं। A ectothermic animals, B cold blooded animals, C both A and B या फिर D warm blooded animals. Okay, सो, एक होते हैं हमारे पास पोइकिलोथर्म्स और दूसरे होते हैं हमारे पास होमियोथर्म्स। ओके, उनको होमियोथर्मल भी बोलते हैं। पोइकिलोथर्म्स होते हैं वो होते हैं हमारे कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स और उनको साथ में एक्टोथर्म्स भी कहा जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा option C, that is both A and B. और जो होमियोथर्म्स होते हैं वो होते हैं हमारे वार्म ब्लडेड एनिमल्स। ठीक है, और साथ में इनको क्या कहा जाता है, एंडोथर्म्स। तो घुमाकर क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं तो सभी टर्म्स का आपको पता होना चाहिए। Now question number 7, the technique of obtaining large number of plantlets by tissue culture method is called. यानी कि उस टेक्निक से हम टिश्यू कल्चर से लार्ज नंबर ऑफ प्लांटलेट्स को ऑब्टेन कर सकते हैं, उस मेथड को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है हमारे organ culture, micro propagation, macro propagation या फिर डी बायोफोर्टिफिकेशन। ठीक है, जिसका राइट आंसर है हमारा option B, that is micro propagation से हम बहुत सारे प्लांटलेट्स को टिश्यू कल्चर मेथड से ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, question number 8, anticodons are located in. Anticodons किसमें प्रेजेंट होते हैं? ऑप्शंस हैं हमारे M R N A, D N A, R R N A या फिर D T R N A. So anticodons होते हैं हमारे टी आर एन ए में। अगर आपने टी आर एन ए का स्ट्रक्चर देखा होगा तो उसमें एंटीकोडोन्स प्रेजेंट होते हैं। Okay, question number 9, molecular scissors which cut D N A is. यानी कि मोलिकुलर सीजर्स किन्हें कहा जाता है जो डी एन ए को कट करते हैं। ओके, ऑप्शन है हमारे पेक्टिनेज, डीएनए पॉलीमरेज, लाइगेज या फिर D restriction endonuclease. So molecular scissor कहा जाता है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस को। Option D is the right answer. Now question number 10, which is not true about insects. Insects के बारे में इनमें से क्या सत्य नहीं है? ऑप्शन है हमारे body has 3 regions, head, thorax and abdomen. B, respiration occur through Malpighian tubules. C, there are 3 pairs of legs या फिर D, head bears a single pair of antenna. तो जो इंसेक्ट्स की बॉडी होती है उसमें 3 रीजन्स ही होते हैं, जो होते हैं हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। उनके 3 पेयर्स ऑफ लेग्स होते हैं, यानी कि टोटल 6 लेग्स होते हैं इंसेक्ट्स में। हेड में एक पेयर होता है एंटीना का, यानी कि टोटल 2 एंटीनाज होते हैं। सो, इनमें से जो इंसेक्ट्स के बारे में ट्रू नहीं है वो है हमारा ऑप्शन बी कि respiration occur through Malpighian tubules. So mostly जो भी इंसेक्ट्स होते हैं उसमें रेस्पिरेशन होती है थ्रू स्पाइरेकल्स, ओके, यानी कि trachea. So option B is the right answer. Now question number 11, cirrhosis of liver is caused by the chronic intake of. जो लिवर सिरोसिस नामक जो भी डिजीज़ है वो लगातार किसके सेवन करने के कारण होती है? ऑप्शन है हमारे अल्कोहल, ओपियम, टोबैको या फिर डी ड्रग्स। तो ये होती है अल्कोहल से। Option A is the right answer. Question number 12, H C L is secreted by. H C L इनमें से किन सेल्स के द्वारा सिक्रीट होता है? बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, ये पूछा भी जाता है। Option A is peptic cells, B goblet cells, C argentaffin cells या फिर डी ऑक्सिंटिक सेल्स। ओके, तो एक एक करके इन सभी ऑप्शंस को देख लेते हैं। जो पेप्टिक सेल्स होती हैं वो सिक्रीट करती हैं pepsinogen. Okay, goblet cells secrete करती हैं म्यूकस, आर्जेंटेफिन सेल्स करती हैं गैस्ट्रिन हार्मोन, ओके, और ऑक्सिंटिक सेल्स सिक्रीट करती हैं एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ओके, तो option D is the right answer. Question number 13, Jersey is the breed of. Jersey इनमें से किसकी ब्रीड है? कैटल, बफेलो, शीप या फिर goat. So Jersey is the breed of cattle. Option A is the right answer. Now question number 14, late blight of potato is caused by. जो लेट ब्लाइट है पोटैटो की डिजीज है ये, ये किसके द्वारा होती है? ओके, ऑप्शंस देख लेते हैं। A Venturia inaequalis, B Xanthomonas citri, C Phytophthora infestans या फिर डी क्लेविसिप्स परप्यूरिया। सो जो वेंचुरिया इनइक्वालिस है वो डिजीज कॉज करता है एप्पल स्कैब। ओके, और जो जेंथोमोनास सिट्री है वो कॉज करता है citrus canker. Okay, Phytophthora infestans करता है late blight of potato. Okay, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी। और आपको कमेंट करके बताना है कि जो क्लेबिसिप्स परप्यूरिया है उससे कौन सी डिजीज कॉज होती है। Okay, so do comment. Okay, question number 15, replum is present in the ovary of flower of. जो रेप्लम है वो किस फ्लावर की ओवरी में प्रेजेंट होता है? ऑप्शन है हमारे मस्टर्ड, टोमेटो, सनफ्लावर या फिर डी क्यूकम्बर। सो रेप्लम प्रेजेंट होता है in the flower of mustard. Okay, option A is the right answer. Question number 16, devil fish is. Devil fish किसे कहा जाता है? ऑप्शन है हमारे ए सिल्वर फिश, शार्क, डॉल्फिन या फिर डी ऑक्टोपस। सो जो ऑक्टोपस है उसको कहा जाता है devil fish. Option D is the right answer. Now question number 17, name the syndrome when only one X chromosome is present and other one is missing, which means कि जो हमारा ट्वेंटी थर्ड पेयर होता है क्रोमोसोम का, जिसमें हमारे सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं जो जेंडर डिसाइड करते हैं बच्चे का, ठीक है, वो जो पेयर होता है जिसमें एक्स और वाई हो तो बॉय ओके, और अगर एक्स और एक्स हो तो गर्ल चाइल्ड। यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि यहाँ पर सिर्फ एक ही एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट है, जो दूसरा क्रोमोसोम है वो प्रेजेंट नहीं है, तो इस तरह के सिंड्रोम को क्या कहा जाता है? ओके, ऑप्शन है हमारी Klinefelter syndrome, Down syndrome, Turner syndrome या फिर D cri du chat syndrome. Okay, so इस तरह के सिंड्रोम को कहा जाता है टर्नर सिंड्रोम, और ये जो सिंड्रोम है ये अफेक्ट करता है फीमेल्स को ही। Okay, option C is the right answer. अब ये जो दूसरे सिंड्रोम्स हैं कई बार इनमें से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इनके बारे में भी एक एक करके बात कर लेते हैं। सो, पहला क्या है हमारा क्लिनफेल्टर सिंड्रोम। सो, जो क्लिनफेल्टर सिंड्रोम है उसमें जो हमारे सेक्स क्रोमोसोम होते हैं यानी कि एक्स और वाई क्रोमोसोम होते हैं ट्वेंटी थर्ड पेयर में, उसमें एक एक्स क्रोमोसोम से ज़्यादा क्रोमोसोम ऐड हो जाते हैं, यानी कि या फिर एक एक्स क्रोमोसोम या फिर दो एक्स क्रोमोसोम भी ऐड हो जाते हैं, तब हम कहते हैं कि ये क्लिनफेल्टर सिंड्रोम है। ठीक है, और ये सिंड्रोम मेनली अफेक्ट करता है मेल्स को। ओके, फिर आता है हमारा डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम से बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो हमारा ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम है उसमें अगर ट्राइजोमी हो जाए तो, ठीक है, trisomy in twenty first chromosome number तो हो जाता है हमारा डाउन सिंड्रोम। और टर्नर सिंड्रोम के बारे में हमने बात कर ली। अब रह गया हमारा cri du chat syndrome. Okay, so जो क्राइडो चैट सिंड्रोम है उसमें जो क्रोमोसोम नंबर फाइव है, ओके, जो क्रोमोसोम नंबर फाइव है वो मिसिंग हो जाता है। ठीक है, तो कौन सा सिंड्रोम होता है? क्राइडो चैट सिंड्रोम। ठीक है, तो किसी भी सिंड्रोम से आपसे क्वेश्चन इस तरह से पूछे जा सकते हैं। तो now question number eighteen, respiratory quotient of carbohydrates is. Carbohydrates का जो रेस्पिरेटरी क्वोशेंट है वो क्या है? ऑप्शन है हमारे A zero point seven, B zero point eight, C zero point nine या फिर डी वन पॉइंट ज़ीरो। तो कार्बोहाइड्रेट्स का रेस्पिरेटरी क्वोशेंट होता है one point zero. Okay, option D is the right answer. Lipids का रेस्पिरेटरी क्वोशेंट होता है ज़ीरो पॉइंट सेवन, ठीक है, दिस इज फॉर लिपिड्स। और, और प्रोटीन्स का होता है zero point eight. Okay, and this is for carbohydrates. Okay, now question number nineteen, pineapple is, जो पाइनएप्पल है वो किस तरह का फ्रूट है? Simple fruit, false fruit, aggregate fruit या फिर D none of the above. So pineapple is a aggregate fruit. Option C is the right answer. Now question number twenty, synapsis occurs in. Synapsis किस स्टेज में होती है? ठीक है, ये सारे स्टेजेस किसके हैं?
मियोसिस वन के, meiosis one of prophase one. Okay, जिसमें प्रोफेज वन में हमारे फाइव स्टेजेस होते हैं, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. Okay, so इनमें से जो साइनेप्सिस का प्रोसेस है वो किस स्टेज में होता है? ऑप्शंस है हमारे पैकिटीन, लेप्टोटीन, जाइगोटीन या फिर डी डिप्लोटीन। सो जो साइनेप्सिस होता है हमारा वो होता है हमारे जाइगोटीन में। Okay, option C is the right answer. और एक हमसे पूछा जाता है क्या, क्रॉसिंग ओवर। ओके, सो जो क्रॉसिंग ओवर होता है वो होता है हमारे पैकिटीन स्टेज में। तो तब अगर क्रॉसिंग ओवर आए तो आपको राइट आंसर करना है option A that is pachytene, और साइनेप्सिस होता है हमारा जाइगोटीन में। Okay, question number twenty one, dolphin is a, dolphin क्या है? It is a fish, mammal, reptile या फिर D none of the above. So dolphin is a mammal, option B is the right answer. Question number twenty two, energy currency of the cell is, cell की एनर्जी करेंसी किसे कहा जाता है? ऑप्शन है हमारे डीएनए, एटीपी, आरएनए या फिर D lysosomes. So energy currency होती है हमारे सेल्स की ATP, option B is the right answer. Okay, now question number twenty three, test for cancer diagnosis is, अगर हमने कैंसर को डायग्नोज करना है तो कौन सा टेस्ट लिया जाता है? ओके, ऑप्शन है हमारे A Widal test, B RTPCR या फिर C Mantoux tuberculin skin test, D biopsy test. Okay, so जो कैंसर डायग्नोसिस के लिए टेस्ट होता है वो होता है हमारा biopsy test, option D. Mantoux tuberculin skin test होता है फॉर ट्यूबरक्यूलोसिस, जिसको हम टीबी भी कहते हैं इन शॉर्ट। आरटीपीसीआर आप सभी को पता ही है for covid. Okay, Widal test होता है हमारा टाइफॉइड के लिए। Okay, now question number twenty four, fat is completely digested in, fat कहाँ पर कंप्लीटली डाइजेस्ट होता है? In mouth, in small intestine, large intestine या फिर D stomach. So fat is completely digested in small intestine, option B is the right answer. Okay, now question number twenty five, kitchen of cells is, cells का किचन किसे कहा जाता है, किस ऑर्गेनेले को कहा जाता है? ओके, राइबोसोम्स, लाइसोसोम, क्लोरोप्लास्ट या फिर D mitochondria. So the kitchen of cell is chloroplast, option C is the right answer.
क्योंकि यहीं पर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है। Okay, question number 26, cell wall of fungi is made up of. जो फंगी होती है उसकी जो सेल वॉल है वो किसकी बनी हुई होती है? Okay, chitin, cellulose, both A and B या फिर D pectin. So cell wall of fungi is made up of chitin. Option A is the right answer. Question number 27, amniocentesis was banned in. जो एमनियोसेंटेसिस टेक्निक थी उसको बैन कब किया गया, किस ईयर में किया गया? ओके, 1990, 1992, 1993 या फिर D 1994। So it was banned in 1994। Option D is the right answer. Okay, now question number 28, vitamin stores in. Vitamin जो होती हैं वो कहाँ पर स्टोर्ड होती हैं? ओके, किस ऑर्गन में होती हैं? Liver, stomach, intestine, pancreas. So vitamin are stored in liver. Option A is the right answer. Okay, question number 29, night blindness is caused due to deficiency of. जो नाइट ब्लाइंडनेस है वो किसकी डेफिशिएंसी के कारण होती है? ओके, किस विटामिन की डेफिशिएंसी के कारण होती है? Vitamin C, vitamin D, vitamin B या फिर vitamin A. So vitamin C की डेफिशिएंसी से होती है स्कर्वी, विटामिन डी की डेफिशिएंसी से होता है रिकेटस, विटामिन बी की डेफिशिएंसी से होता है बेरी बेरी और विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होती है नाइट ब्लाइंडनेस। ओके, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा option D. Question number 30, chemical name of vitamin C. Vitamin के केमिकल नेम्स भी आपसे पूछे जाते हैं, तो विटामिन सी का केमिकल नेम क्या है? Option A is retinol, B tocopherol, C calciferol and D ascorbic acid. तो एक एक करके इन सभी केमिकल नेम के बारे में हम देख लेते हैं कि कौन सा केमिकल नेम किस विटामिन का है। ओके, सो रेटिनॉल है हमारा विटामिन ए का, टोकोफेरोल है विटामिन ई का, कैल्सीफेरोल है विटामिन डी का and ascorbic acid is the chemical name of vitamin C. Okay, so right answer is option D. So guys, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, और आपको कमेंट करके बताना है कि आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही हुए, और आप ये भी कमेंट करके बता सकते हो कि आपको आगे किस तरह की videos चाहिए और क्या हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखें या फिर नहीं रखें। Okay, so that's all for now. Thank you so much for watching. Bye bye, take care.